आज हम डिस्कस करने वाले हैं मध्य प्रदेश में जनसंख्या व जनगणना से संबंधित पूर्व परीक्षा में पूछे गए प्रश्न। नमस्कार, मैं हूं सचिन मंसारे और आप मुझे सुन रहे हैं Youth सिविल सर्विसेज एकेडमी के ऑडियो चैनल पर। दोस्तों, मध्य प्रदेश में जो जनसंख्या है 2011 से संबंधित जो भी है क्वेश्चन आंसर, उसको हम, उस पर हम बात करने वाले हैं, उस पर डिस्कस करने वाले हैं। 2021 में जनगणना होने वाली थी, लेकिन कोविड के कारण जनगणना न हो पाई। तो जो भी क्वेश्चन आंसर नेक्स्ट एग्जाम्स में आएंगे, एमपीपीएससी प्री या पटवारी या कोई सी एग्जाम्स भी देखेंगे तो उसमें एक न एक क्वेश्चन तो जनसंख्या जनगणना से रिलेटेड है। साक्षरता दर पूछ लेता है या किसी जिले की, या फिर जनगणना पूछ लेगा, मृत्यु दर पूछ लेगा, शिशु लिंगानुपात पूछ लेगा, कोई ना कोई क्वेश्चन तो जरूर बनता है। तो आप मेरे साथ बने रहे अंत तक। पहले क्वेश्चन पर हम डिस्कस करते हैं कि मध्य प्रदेश का जनसंख्या प्रति वर्ग किलोमीटर क्या है। तो दोस्तों 326 प्रति वर्ग किलोमीटर है। और ये जो एग्जाम्स है उसमें एमपीपीएससी प्री 2009 में पूछा गया था, डेयरी फेडरेशन भर्ती परीक्षा 2016 में पूछा गया था, जेल प्रहरी 2017 में पूछा गया था और मध्य प्रदेश राज्य सहकारी विपणन संघ मर्यादित भर्ती जो हुई थी 2015 उसमें भी पूछा गया था कि मध्य प्रदेश का जनसंख्या प्रति वर्ग किलोमीटर क्या है। तो दोस्तों मध्य प्रदेश की जनसंख्या का प्रति वर्ग किलोमीटर 326 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चले, मध्य प्रदेश राज्य का सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो यहाँ हमारे पास ऑप्शन उस समय 2009 की एग्जाम से हुई थी, उसमें पूछा गया है कि मध्य प्रदेश राज्य का सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है, तो हरदा है। वर्तमान की बात करें दोस्तों तो निवाड़ी जो है वहां की जनसंख्या कम है। नेक्स्ट, अंतिम जनगणना सर्वेक्षण के अनुसार मध्य प्रदेश की नगरीय जनसंख्या कितनी है? तो दोस्तों एक करोड़ साठ लाख मानी जाती है नगरी, यानी शहरों में लोग रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का जनसंख्या घनत्व क्या है? जनगणना 2001 के अनुसार पूछ लिया है। तो दोस्तों 2001 के अनुसार एक सौ छियानवे व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर था, जबकि बात करें 2011 के अनुसार तो 236 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। नेक्स्ट बात करें हम अंतिम जनगणना सर्वेक्षण के अनुसार मध्य प्रदेश में लिंगानुपात है 2001 के अनुसार पूछ लिया है तो 919 महिलाएं हैं प्रति 1000 पुरुषों पर। एमपीपीएससी प्री 2009 में पूछा है। नेक्स्ट, किस जिले में लिंगानुपात सबसे अधिक प्रतिकूल है 2001 के अनुसार? तो दोस्तों मुरैना में। नेक्स्ट, किस जिले में साक्षरता दर सर्वाधिक है? तो 2001 में पूछा है। पटवारी 2008 में भी आया, एमपीपीएससी प्री 2008 में आया। 2001 की जनगणना के अनुसार किस जिले में साक्षरता दर सर्वाधिक है? तो नरसिंहपुर, जबकि 2011 की जनगणना के अनुसार देखा जाए तो जबलपुर। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक अनुसूचित जाति की जनसंख्या प्रतिशत किस जिले में है? 2001 के अनुसार तो दोस्तों दतिया में।
सन 2001 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश की साक्षरता दर कितनी है? तो दोस्तों चौसठ दशमलव ग्यारह, चौसठ दशमलव एक एक प्रतिशत साक्षरता दर है 2001 की जनगणना के अनुसार। तो दोस्तों यहाँ पर तीन फैक्ट आपको याद रखना है। 2001 की जनगणना का भी पूछ लिया है, 2011 की जनगणना का भी पूछा है और आगे चलकर आप देखेंगे तो 2021 में होने वाली थी जनगणना, लेकिन वो होने पाई कोविड के कारण। लेकिन हमें तीनों याद रखना होगा कि 2001 के अनुसार, 2011 के अनुसार और जब भी 2022-23 में जनगणना होगी उसका डेटा भी हमें याद रखना होगा जनगणना या जनसंख्या से रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें आगे हम कि जनगणना उन्नीस सौ इक्यानवे के अनुसार, देखो एक सौ उन्नीस सौ इक्यानवे का पूछ लिया है कि जनगणना उन्नीस सौ इक्यानवे के अनुसार मध्य प्रदेश में लगभग कितने गांव हैं? तो दोस्तों उन्नीस सौ इक्यानवे के अनुसार छिहत्तर हजार गांव है। और नेक्स्ट उन्नीस सौ इक्यानवे की इक्यानवे की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश में प्रति हजार पुरुष के अनुपात में महिलाओं की संख्या 912 थी। भारत में अनुपात क्या था? तो दोस्तों भारत में नौ सौ सत्ताईस था, जबकि उन्नीस सौ इक्यानवे जनगणना के अनुसार दोस्तों कितना था? 912 महिलाएं थी 1000 पुरुषों पर। और 2001 में पूछा जा गया है कि कितनी जनगणना, कितनी महिलाएं थी? तो दोस्तों 919 महिलाएं थी 1000 पुरुषों पर। और उन्नीस सौ बानवे में कितने थी? तो आप याद रखें 912 और 2001 में 919 महिलाएं 1000 पुरुषों पर। नेक्स्ट आगे की बात करें 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो ये 2011 की जनगणना के अनुसार इंदौर जिला है। मध्य प्रदेश में साक्षरता का प्रतिशत उन्नीस इक्यानवे की जनगणना के अनुसार क्या है? तो उन्नीस सौ इक्यानवे का डेटा भी आपको याद रखना होगा क्योंकि ये पूछा है उन्होंने, तो चौवालीस दशमलव दो था। नेक्स्ट मध्य प्रदेश की उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना के अनुसार प्रति हजार पुरुष के अनुपात में महिलाओं की संख्या है तो एक हजार पंद्रह। पुरुष कितने थे? महिलाओं की संख्या दोस्तों उन्नीस सौ इक्यानवे में एक हजार पंद्रह थी, जबकि हमने यहाँ पर लिंगानुपात में इधर 912 बता दिया था। मध्य प्रदेश की प्रति हजार पुरुष के अनुपात में महिलाओं की संख्या 912 और यहाँ पर भी यही है। नेक्स्ट क्वेश्चन में कोई इनकी गड़बड़ी है, हम आगे देखेंगे। इस जिले में आदिवासी नागरिकों की संख्या कम है तो श्योपुर में कम है। 2001 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश की कुल जनसंख्या थी तो छह करोड़ तीन लाख थी 2001 की जनगणना के अनुसार। और दोस्तों 2011 की जनगणना के अनुसार अभी सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हजार आठ सौ नौ। आप फिर से एक बार रिपीट में कर देता हूं कि 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश की कितनी जनसंख्या है तो सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हजार आठ सौ नौ, ये एग्जिट डेटा है 2011 की जनगणना के अनुसार। 2021 में और भी डेटा, 2021 डेटा तो कोविड नाइन्टीन के कारण जनगणना नहीं हो पाई, तो नेक्स्ट जब भी आएगी, जब भी जनगणना होगी उसका डेटा आप याद रखना। नेक्स्ट मध्य प्रदेश राज्य में सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला है तो नरसिंहपुर 2001 के अनुसार, 2001 की जनगणना के अनुसार पूछा है। नेक्स्ट है मध्य प्रदेश के किस जिले में सन 2001 की जनगणना के अनुसार महिला साक्षरता सबसे अधिक है? तो नरसिंहपुर में सबसे अधिक थी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा जनसंख्या की दृष्टि से मध्य प्रदेश का छोटा जिला है? तो दोस्तों उस समय हरदा था, अब वर्तमान की बात करें तो निवाड़ी है। नेक्स्ट, किस जिले में जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? तो डिंडोरी है। मध्य प्रदेश का ही नहीं अपितु देश का भी एकमात्र हिंदी भाषी पूर्ण साक्षर वाला जिला कौन सा है? तो नरसिंहपुर 2001 के अनुसार। नेक्स्ट, जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार 2001 से 2011 के बीच कितने प्रतिशत 10 वर्षीय जनसंख्या वृद्धि दर रही है? तो 20.3 प्रतिशत रही है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश का साक्षरता दर 2011 की क्या है? तो दोस्तों सत्तर दशमलव साठ प्रतिशत है। आप याद रखें, ये कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है कि मध्य प्रदेश की साक्षरता दर 2011 की क्या है? तो सत्तर दशमलव साठ प्रतिशत। और ये बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा गया दोस्तों, पुलिस आरक्षक 2016 में पूछा गया, प्लाटून कमांडर 2014 में पूछा गया है, डेयरी फेडरेशन भर्ती 2016 में पूछा गया है, लेबर इंस्पेक्टर भर्ती 2017 में पूछा गया है, टीओ की जो पोस्ट निकलती उसमें भी 2016 में पूछा गया है, जेल प्रहरी 2017 में पूछा गया है, ग्रुप फोर में भी 2018 में पूछा गया। कई एग्जाम्स में दोस्तों आया है कि मध्य प्रदेश की साक्षरता दर 2011 के अनुसार क्या है? तो सत्तर दशमलव छह जीरो प्रतिशत है। सत्तर साठ, सत्तर साठ याद रखें आप। नेक्स्ट, वर्ष 2011 में मध्य प्रदेश की जनसंख्या करोड़ों में थी, तो कितनी करोड़ थी? तो दोस्तों सात करोड़ थी। और अभी हम वर्तमान में पूरा एग्जिट डेटा में बताता हूं कि 2011 के अनुसार कितनी थी, सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हजार आठ सौ नौ। एक बार फिर रिपीट कर दूं, सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हजार आठ सौ नौ। जितनी बार बार हम रिपीट करेंगे उतना हमें याद होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चले कि 2011 की जनगणना के अनुसार किस जिले का जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है? तो भोपाल है 2011 के अनुसार। अब सभी हम 2011 के देखने वाले हैं, जहां पर 2001 दिखाई देगा, मैं बताऊंगा आपको अलग से। तो 2011 के अनुसार दोस्तों जनगणना के अनुसार किस जिले का जनसंख्या घनत्व अधिक है? तो भोपाल का है। जनगणना 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश की कुल जनसंख्या में से ग्रामीण जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? तो गांव में दोस्तों बहत्तर दशमलव चार प्रतिशत लोग रहते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार बहत्तर दशमलव चार प्रतिशत लोग गांव में रहते हैं। और नेक्स्ट हम बात करें कि 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश में महिला साक्षरता दर लगभग कितनी है? तो 60 प्रतिशत है। आप याद रखें, हमने अभी थोड़ी देर पहले देखा था कि मध्य प्रदेश की साक्षरता दर क्या है, तो दोस्तों साक्षरता दर कितनी है, सत्तर दशमलव साठ प्रतिशत है। तो साठ प्रतिशत को दोस्तों याद रखें कि महिलाओं की है, याद रखें कि साठ प्रतिशत और भी कितनी है, सत्तर साठ याद रखना है, तो साठ प्रतिशत याद रखें कि महिलाओं की है। नेक्स्ट, जनसंख्या के दृष्टिकोण से वर्तमान में मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा और सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो दोस्तों इंदौर और आगर मालवा। और अभी वर्तमान की बात करें कि वर्तमान में प्रदेश की जो जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा जिला दोस्तों निवाड़ी है, टीकमगढ़ से जो अलग हुआ है। नेक्स्ट जनगणना 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश में सर्वाधिक साक्षर तीन जिले कौन कौन से? तो जबलपुर, इंदौर और भोपाल है। पटवारी भर्ती परीक्षा में पूछा गया 2017 में, पुलिस कांस्टेबल में भी आया 17 में, असिस्टेंट रजिस्ट्रार 2018 में पूछा गया ये। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चले हम। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक साक्षर पुरुष वाला जिला कौन सा है? तो दोस्तों जो पूरा बोल सकते हैं कि सर्वाधिक साक्षर वाला जो पुरुष वाला जिला है, यहाँ पर दो ऑप्शंस दे रखे हैं, इंदौर और जबलपुर। इंदौर और जबलपुर की पुरुष साक्षरता दर दोस्तों सत्यासी दशमलव तीन प्रतिशत है, तो यहाँ पर दोनों ऑप्शंस रहेंगे। नेक्स्ट आप याद रखें, इंदौर और जबलपुर सत्यासी दशमलव तीन प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वाधिक नागरिकत्व वाला जिला है 2011 के अनुसार, तो दोस्तों भोपाल है। मध्य प्रदेश के किस जिले की जनसंख्या वृद्धि दर अधिकतम है 2011 के अनुसार? तो सबसे ज्यादा लोग कहां पर जनसंख्या वृद्धि हुई है? तो इंदौर में हुई है। मध्य प्रदेश में न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? तो डिंडोरी है। मध्य प्रदेश का लिंगानुपात 2011 कितना है? तो दोस्तों यह है 931 लिंगानुपात 2011 के अनुसार, है ना। और अभी वर्तमान की बात करें तो बहुत अच्छी खबर है दोस्तों कि खंडवा जिला वहां पर लिंगानुपात बढ़ा है, यानी कि महिलाओं की बालिकाओं की संख्या बढ़ी है 1000 पुरुषों पर, मतलब कम से कम बताया गया है कि वो आप देख लीजिएगा, खंडवा सर्च कीजिएगा कि जनसंख्या के मामले में, लिंगानुपात के मामले में खंडवा अभी नंबर वन पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश का न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो भिंड है। 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश का न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? भिंड है। नेक्स्ट, 2001 से 2011 तक महिला साक्षरता दर में कितनी वृद्धि हुई है? तो दोस्तों 10 प्रतिशत वृद्धि मानी जाती है, जबकि 2011 से 2021-22 तक देखेंगे तो बहुत ज्यादा वृद्धि हो चुकी है। और बात की जाए दोस्तों कि इनका कितना प्रतिशत है 2011 के अनुसार, तो दोस्तों 60 प्रतिशत है। अब 10 प्रतिशत की वृद्धि हुई है तो आप याद रखिएगा कि 2001 में कितनी होगी? 50 प्रतिशत होगी। तो 2001 में कितनी होगी? पचास प्रतिशत, पचास प्रतिशत। और 2001 से लगाकर 2011 तक कितनी प्रतिशत वृद्धि हुई है? तो 10 प्रतिशत। तो अभी कुल में कितनी है? साठ प्रतिशत। ये आप याद रखिएगा। 2011 की जनगणना के अनुसार भारतीय गणराज्यों में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो दोस्तों जनगणना के अनुसार भारतीय गणराज्यों में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है? छठवां स्थान है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश के किस जिले में जनसंख्या वृद्धि दर सबसे कम दर्ज की गई 2011 के अनुसार? तो अनूपपुर जिले में, जहां से शहडोल और अमरकंटक जहां से नर्मदा नदी निकलती है, अनूपपुर जिला। नेक्स्ट, जनगणना 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश में एससी, एसटी सॉरी अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या का प्रतिशत क्या है? तो दोस्तों 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश में अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या का घनत्व या प्रतिशत, प्रतिशत पूछा है तो 21.1 प्रतिशत है।
नेक्स्ट, किस जिले की जनसंख्या सबसे कम है? तो हरदा। जनगणना 2011 के अनुसार जीरो से छह वर्ष आयु समूह की सबसे कम जनसंख्या निम्न में से किस जिले की है? तो उमरिया में है। 2011 के अनुसार जीरो से छह वर्ष की समूह की सबसे कम जनसंख्या उमरिया में थी। अब होगा और कोई जब जब भी हमारी जनगणना होगी नहीं। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है तो मध्य प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति दोस्तों भील है, जबकि पूरे भारत में पूछा जाए तो गोंड है। नेक्स्ट, जनगणना 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश में सबसे कम लिंगानुपात वाले पांच जिले कौन कौन से हैं? तो भिंड, मुरैना, ग्वालियर, दतिया और शिवपुरी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन से राज्य में सबसे अधिक अनुसूचित जनजाति के लोग निवास करते हैं 2011 के अनुसार? तो दोस्तों मध्य प्रदेश में करते हैं। नेक्स्ट, जनसंख्या के दृष्टिकोण से मध्य प्रदेश भारत में भारत का राज्य है तो पांचवा सबसे बड़ा राज्य माना जाता है। 2011 के अनुसार पांचवा सबसे बड़ा, वर्तमान में पांचवा, और इससे पहले 2011 की जनगणना के अनुसार देखा जाए दोस्तों तो छठवां नंबर पर था। नेक्स्ट, इन दोनों में मतभेद है कि जनसंख्या के दृष्टिकोण से मध्य प्रदेश भारत का पांचवा सबसे बड़ा राज्य है ये माना गया है, और लेबर इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा उसमें पांचवा बताया गया है। जबकि हम बात करें प्लाटून कमांडर भर्ती परीक्षा 2016 में हुई थी, और फॉरेस्ट जो अपने एमपीपीएससी की जो एग्जाम सही हुई है उसमें 2011 की जनगणना के अनुसार भारतीय गणराज्य में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो दोस्तों छठवां बताया गया है। जबकि जनसंख्या के दृष्टिकोण से मध्य प्रदेश भारत का राज्य है वर्तमान में तो पांचवा सबसे बड़ा राज्य माना गया है। आप इन पे कंफ्यूजन है थोड़ा सा दूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जन, जनगणना 2011 के अनुसार भारत की कुल आबादी में मध्य प्रदेश का प्रतिशत हिस्सा कितना है? तो छह दशमलव जीरो प्रतिशत है। नेक्स्ट, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार प्रदेश के कि, किस जिले में साक्षरता की दर सबसे कम है? तो अलीराजपुर में है दोस्तों 2011 की जनगणना के अनुसार। नेक्स्ट है 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश की साक्षरता दर कितनी है? तो दोस्तों अंतिम आंकड़ों के अनुसार देखा जाए तो सत्तर दशमलव साठ प्रतिशत आप याद रखें, किसी किसी में सत्तर दशमलव छह प्रतिशत दे रखा है और कहीं पर सत्तर दशमलव छह शून्य प्रतिशत दे रखा है। पटवारी भर्ती परीक्षा 10 दिसंबर 2017 में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश का सबसे ज्यादा आबादी वाला जिला कौन सा है? तो इंदौर है। जनसंख्या के आधार पर मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? तो इंदौर है। और नेक्स्ट, निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश में किस जिले का लिंगानुपात 1000 से अधिक है? तो डिंडोरी, एमपीपीएससी प्री 2018 में पूछा गया है। जनगणना 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश के किस जिले में राज्य की ग्रामीण आबादी का सबसे बड़ा हिस्सा माना जाता है? तो दोस्तों रीवा में सबसे ज्यादा ग्रामीण लोग माने जाते हैं या ग्रामीण आबादी का ज़्यादा हिस्सा होता है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश के किन जिलों में लिंगानुपात एक हज़ार से अधिक है? तो डिंडोरी, मंडला, बालाघाट, अलीराजपुर। डिंडोरी में सबसे ज़्यादा माना जाता है, बंडला, मंडला, बालाघाट और अलीराजपुर में सबसे कम। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश के किस जिले में साक्षरता दर सर्वाधिक है? तो इंदौर में ज्यादा है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर 2001 से लगाकर 2011 के दौरान किस जिले में की गई है? तो इंदौर में की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनसंख्या के आधार पर जनगणना वर्ष 2011 के अनुसार सबसे बड़ा संभाग कौन सा है? तो इंदौर है। नेक्स्ट, जनगणना वर्ष 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश के किस जिले में महिला साक्षरता सर्वाधिक है? तो भोपाल में है। मध्य प्रदेश के किस जिले में जनगणना वर्ष 2011 के अनुसार जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है? तो भोपाल में है। मध्य प्रदेश में गांवों की कुल संख्या कितनी है? तो माना जाता है पचास हजार से अधिक। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में जनसंख्या का कितना प्रतिशत गांवों में रहता है? तो दोस्तों पिचहत्तर प्रतिशत रहता है। जनगणना 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश के प्रति वर्ग किलोमीटर का औसत घनत्व क्या है? 236 प्रति व्यक्ति। नेक्स्ट, 2011 के अनुसार जनगणना जो हुई थी मध्य प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक लिंगानुपात है? तो बालाघाट में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलें। भारत में नियमित एवं वैज्ञानिक ढंग से जनगणना किस वर्ष से प्रारंभ हुई है? तो 1881 में दोस्तों नियमित एवं वैज्ञानिक ढंग से जनगणना प्रारंभ हुई थी। नेक्स्ट, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व है, तो पूरे भारत का पूछा जाए तो तीन सौ बयासी, जबकि मध्य प्रदेश का पूछा जाए तो 236। नेक्स्ट, 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश की जनसंख्या है तो सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हजार आठ सौ नौ, जबकि यहाँ पर दे रखा है सात करोड़ और छब्बीस लाख। नेक्स्ट 7.2 करोड़ दे रखा है, तो आप याद रखें पूरी जनसंख्या सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हजार आठ सौ नौ है। नेक्स्ट, 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला है तो भोपाल है। नेक्स्ट, लिंगानुपात की बात करते हैं हम कि जनगणना 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश में सबसे कम लिंगानुपात वाले पांच जिले हैं तो भिंड, मुरैना, ग्वालियर, दतिया और गुना। नेक्स्ट, जनगणना 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश की कुल जनसंख्या में से ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? तो सेवन बोल सकते हैं कि बहत्तर दशमलव चार प्रतिशत। नेक्स्ट, जनगणना 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश में सर्वाधिक स्त्री स्त्री पुरुष अनुपात वाला जिला है तो बालाघाट। नेक्स्ट, जनगणना 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश के सर्वाधिक साक्षर तीन जिले हैं तो जबलपुर, इंदौर और भोपाल। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक साक्षर व्यक्तियों वाला जिला है जबलपुर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा जिला जनसंख्या की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे छोटा जिला है? तो हरदा है। और वर्तमान की बात करें दोस्तों तो निवाड़ी जिला है जो टीकमगढ़ से अलग हुआ है।
दोस्तों, कुछ हम इंपॉर्टेंट फैक्ट देखने वाले हैं कि मध्य प्रदेश की जो नई जनसंख्या नीति है 2000 में आई थी 12 जनवरी 2000 सन 2000 को मध्य प्रदेश की नई नई जनसंख्या नीति आई थी। और कौन कौन से बात उस पर इंपॉर्टेंट फैक्ट है दोस्तों, उसको हम देखने वाले हैं कि क्या हुआ था कि 11 मई 2000 के बाद विवाह की न्यूनतम आयु से पहले विवाह करने वाले सरकारी नौकरी के अयोग्य घोषित किया जाएगा, ऐसा माना गया है कि 11 मई 2000 2000 के बाद में जो भी विवाह की न्यूनतम आयु से पहले, यानी 18 साल की उम्र से पहले शादी करेगा तो उसे सरकारी नौकरी के क्या माना जाएगा, अयोग्य घोषित किया जाएगा। यानी बाल विवाह जो भी करता है तो दोस्तों उसको सरकारी नौकरी में नहीं दिया जाएगा। नेक्स्ट आगे में इसी में कहा गया है कि 11 मई 2000 के बाद दो से अधिक संतानों वाले व्यक्ति सरकार से भूखंड, कर्ज आदि प्राप्त करने के लिए अयोग्य घोषित माना गया है कि सरकार से कोई भी सरकारी भवन नहीं मांग सकता है, कर्ज नहीं, लोन नहीं ले सकता है। ये 11 मई 2000 के बाद से ही नीति चालू हुई है। जबकि दो संतान वाले व्यक्ति, और ये बात हुई है कि दो से अधिक संतान नहीं करेगा। फिर इस नीति में क्या कहा गया है दोस्तों, 12 जनवरी सन 2000 को ये लागू हुई है, बनी है, अनुमोदन किया गया है मध्य प्रदेश सरकार ने। और और बात कही गई है कि जो 11 मई 2000 के बाद दो से अधिक जो संतान आने की दो से अधिक पुत्र या पुत्री उत्पन्न करेंगे, वो व्यक्ति मंडी सहकारी संस्था हुई, नगर पालिका हुई, पंचायत चुनाव, ये नहीं लड़ सकते हैं, ये हमारी नीति में बनाया गया है। नेक्स्ट कहा गया है कि सन 2001 तक प्रजनन दर घटाकर 2.1 करने का लक्ष्य रखा गया है। दूसरी बात कि 11 मई को प्रत्येक वर्ष जनसंख्या स्थायीकरण दिवस मनाने का भी निर्णय लिया गया है। और जो भी जनसंख्या स्थायित्व में यानी कि जनसंख्या को मैं बोल सकते हैं कि कम करने के लिए सहयोग में जो भी व्यक्ति अच्छा कार्य करेगा उसे पुरस्कृत करने की बात की गई है। और जनसंख्या नीति के क्रियान्वयन में जो उत्कृष्ट कार्य करेंगे वो पंचायतों को भी क्या प्रोत्साहित करने की योजना बनाई गई है। और आ, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है दोस्तों, उन पर भी हम बात करें कि जैसे जनगणना से संबंधित महत्वपूर्ण जो तथ्य है उनके बारे में कि राज्य की कुल जनसंख्या कितनी है, जैसे मैंने आपको कहा सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हजार आठ सौ नौ व्यक्ति है, जिनमें दोस्तों पुरुषों की जो संख्या है वो तीन करोड़ छिहत्तर लाख बारह हजार तीन सौ छह है। एक बार फिर से देख ले, पुरुषों की कुल जनसंख्या कितनी है तो तीन करोड़ छिहत्तर लाख बारह हजार तीन सौ आठ है। ये डेटा हो गया एक्चुअल डेटा 2011 की जनगणना के अनुसार। अब तो और बढ़ गए होगा क्योंकि जब भी अभी कोविड के कारण जनगणना नहीं हुई है। नेक्स्ट हम महिलाओं की बात करें कि महिलाओं की कुल जनसंख्या कितनी है तो दोस्तों तीन करोड़ पचास लाख चौदह हजार पांच सौ तीन है। एक बार फिर से देखें, महिलाओं की कुल जनसंख्या कितनी है, तीन करोड़ पचास लाख चौदह हजार पांच सौ तीन, जबकि पूरे मध्य प्रदेश की कितनी जनसंख्या है, सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हजार आठ सौ नौ। पुरुषों की संख्या कितनी हो गई, तीन करोड़ छिहत्तर हजार, तीन करोड़ छिहत्तर लाख बारह हजार तीन सौ आठ। महिलाओं की कुल संख्या कितनी हो गई, तीन करोड़ पचास लाख चौदह हजार पांच सौ तीन।
नेक्स्ट इसी को हम आगे ले चलते हैं कि इंपॉर्टेंट बात यह है दोस्तों कि जो मध्य प्रदेश का सबसे साक्षर जिला है, वो जबलपुर को माना गया है। मध्य प्रदेश का जो सबसे ज़्यादा साक्षर जिला है वो कौन है? जबलपुर। और 2011 की जनगणना के अनुसार बताया जाता है। और यहाँ का ये पूछ लेता है एग्जामिनर क्वेश्चन ऐसे भी आता है कि जो सबसे ज़्यादा साक्षर जिला कौन सा है मध्य प्रदेश का तो जबलपुर है 2011 के अनुसार। और साक्षरता दर कितनी है, कितने प्रतिशत में है? तो दोस्तों इक्यासी दशमलव एक प्रतिशत है। आगे की बात करें कि मध्य प्रदेश का सबसे कम साक्षर जिला कौन सा है तो दोस्तों अलीराजपुर है, जो कि बहुत पिछड़ा हुआ जिला माना जाता है। और अलीराजपुर मध्य प्रदेश के पश्चिमी भाग में है। और अलीराजपुर सबसे लास्ट में। और साक्षरता दर दोस्तों यहाँ पर छत्तीस दशमलव ज़ीरो एक प्रतिशत मानी जाती है। छत्तीस दशमलव एक प्रतिशत सबसे कम साक्षरता दर अलीराजपुर और सबसे ज़्यादा है जबलपुर, यानी जिसमें बल है, यानी इक्यासी दशमलव एक प्रतिशत। और नेक्स्ट, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा जो संभाग है जबलपुर है। और मध्य प्रदेश में सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला दोस्तों बालाघाट को माना जाता है, यानी कि वहाँ पर बाला मतलब कि महिलाएँ, यानी कि लड़कियाँ, बालिका, ये ज़्यादा है। तो एक हज़ार इक्कीस बालिकाएँ हैं एक हज़ार पुरुषों पर। और अभी वर्तमान में दोस्तों जो अभी जब भी जनगणना होगी तो खंडवा का नाम भी आएगा जिस ज़िले में हम रहते हैं, उस ज़िले में भी बालिकाओं का लिंगानुपात बड़ा है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो भिंड है और भिंड में आठ सौ सैंतीस बालिकाएँ हैं एक हज़ार पुरुषों पर। नेक्स्ट, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला कौन सा पड़ेगा? तो इंदौर मिलेगा हमें। और जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा जिला हरदा है। और जबकि वर्तमान की बात करें दोस्तों, निवाड़ी है जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा जिला। और सर्वाधिक साक्षरता वाला जो संभाग माना जाता है वो भी जबलपुर ही है। और जिला भी पूछा जाए तो जबलपुर है। और जबलपुर का दोस्तों कितना प्रतिशत है? इक्यासी दशमलव एक प्रतिशत है। जबकि मध्य प्रदेश में साक्षरता की दर उनसत्तर दशमलव तीन प्रतिशत मानी जाती है। मध्य प्रदेश में महिला साक्षरता दर दोस्तों कितनी है? उनसाठ दशमलव दो प्रतिशत, मतलब समथिंग साठ प्रतिशत आप याद रखें। और मध्य प्रदेश में पुरुष साक्षरता दर कितना है? तो अठहत्तर दशमलव सात प्रतिशत माना जाता है। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला भोपाल है, 855 लोग प्रति व्यक्ति जो वर्ग किलोमीटर में रहते हैं। सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला डिंडोरी है, चौरानवे व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में रहते हैं। मध्य प्रदेश राज्य का जनसंख्या घनत्व 236 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। और मध्य प्रदेश राज्य का लिंगानुपात दोस्तों 931 प्रति हजार पुरुष है, मतलब नौ सौ इकतीस बालिकाएँ हैं प्रति हजार पुरुषों पर। बात की जाए मध्य प्रदेश राज्य की दशकीय प्रतिशत वृद्धि दर बीस दशमलव तीन प्रतिशत है और जनसंख्या जो वृद्धि दर वाला जो जिला है वो इंदौर है, बत्तीस दशमलव नौ प्रतिशत मानी जाती है। सबसे कम जनसंख्या वृद्धि दर वाला जिला जो है अनूपपुर है, बारह दशमलव तीन प्रतिशत। और सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जिला इंदौर है और प्रतिशत की दृष्टि से सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जिला भोपाल है। सर्वाधिक एससी वाले यानी अनुसूचित जाति वाली जो जनसंख्या वाला जो जिला है वो दोस्तों इंदौर है। और सर्वाधिक एसटी यानी अनुसूचित जनजाति वाला जिला जो है वो धार है। सर्वाधिक एससी यानी अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाला जिला उज्जैन छब्बीस दशमलव चार प्रतिशत है। न्यूनतम अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाला जिला झाबुआ है और एक दशमलव सात प्रतिशत। अनुसूचित जाति वाला एस टी नहीं दोस्तों, एससी वाला, मतलब सबसे ज्यादा जो जनसंख्या है प्रतिशत के मामले में एस सी, तो एस सी छब्बीस दशमलव चार प्रतिशत कहाँ पर है? उज्जैन। और सबसे कम एससी वाले लोग कहाँ रहते हैं? तो झाबुआ में रहते हैं, एक दशमलव सात प्रतिशत। आगे की बात करें कि सर्वाधिक एसटी यानी कि अनुसूचित जनजाति वाला जो है अलीराजपुर है उन्नबे प्रतिशत। और न्यूनतम जहां पर एसटी के लोग रहते हैं वो है भिंड जीरो दशमलव चार से चार सात प्रतिशत। नेक्स्ट, सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाला जिला जो है रीवा और सर्वाधिक शहरी जनसंख्या वाला जिला जो है वो है इंदौर। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये आपको जरूर पसंद आया होगा। मिलते हैं नए लेक्चर के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।